नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो में आप देखेंगे यह जो इस समय पैनल आ रहे हैं मार्केट में अधिकतर टीवी जैसे समसंग और भी कई कंपनिया जो है सब यूज कर रहे हैं और यह आपको देखने को अधिक मिलते हैं तो इसमें एक आइसी है जो कि इस साइड में ल दीफ्रेंस को आप देखेंगे तो यहां पर इस मैं मिलेंगे जो भी होता है तो इसमें जो है यह रेश्टन्स यानि यहां पहले जो also signal यहां इन उगा इस रेश्टन्स के थूरू यहां इस कफ में डारेक्ट आ रहा है आप अधर पैनल में जो पहले वाले panel में देखते होंगे यह पहले 9 कॉन आईसी में इंटर होना था होता था तो उसके बाद फिर वहां से जो signal निकलते थे छे अलग फिर कफ में जाता था तो अब क्या है अब Direct यहां से आ रहे हैं LVDS pen से और इस उसकेंड में इन हो जा रहे हैं अब जो system यहां पे पहले था वह इसमें इंटर्नल हो गया इसके function का अब जो और काम है यानि switching कराना पैनल को scan कराना उसके लिए जो है यहां पे इसको अलग कर दिया गया यानि IC को आने वाले समय में वैसे एक ही single cup में यह सब को जो है include कर दिया जाएगा वह एक advanced technology है जो बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा एक साल के आसपास अब देखे इसमें जो प्राब्लम है यानि जो प्राब्लम आते हैं यह आता है ज्यादा तर सिके भी से related अधर प्राब्लम देखने को नहीं मिलता है लेगिन कभी कभी क्या होता है कि जब मौस्चर या नमी कहीं किस टीवी में आ जाता है तो यहां पर यह नेटवर्क अकसर अगर resistance नहीं है तो आप कोई भी resistance इसके value का SIM लगा सकते हैं तो यह जो है अमारा LVD signal यहां से इन होके और टारेट कफ में इंटर हो रहा है यह किसी भी इसमें IC में नहीं जा रहा है तो इसलिए इसको open किये हैं और ऐसे से इसका क्लियर हम करते जाएंगे जो यह कहां कहां से कैसे कैसे connect है और किसका क्या काम है और कौन सा signal voltage अगर absent होता है तो उसका क्या problem स्क्रीन पर दिखता है उस चीज को भी समझेंगे और frequency कितनी होती है उसे क्योंकि कोई जरूरत नहीं है कि आप DSO ही यूज करें एक नार्मल मल्टी मीटर भी उसे सर्ज करके देख सकता है और उस मल्टी मीटर की जो क्वाल्टी है वह हम बताएंगे कि कौन सा मल्टी मीटर लेना चाहिए जिससे हम उसके मिली बोल्ट को और frequency को देख सके क्योंकि जैसे जैसे टेकनलोजी आगे बढ़ती जा रही है वैसे वैसे आपको भी जो है अपडेट होने की ज़रूरत है क्योंकि पहले कुछ और था आप कुछ और है और जितने भी ट्रेक हैं वो सारे जो है बहुत ही नैनो में मलब चलते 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 और अंदर मतलब होते चले जा रहे हैं इस तारे टेकनलोजी को अगर हम समझेंगे जानेंगे तभी इससे रिलेटेट फाल्ड को हम साल्व कर पाएंगे तो जैसे से टेकनलोजी की जो स्पीड है उसे उसे हमको भी हमेशा अटेट होना है क्योंकि आपका जरा सा उससे मिसिंग हुआ तो आप पीछे हो जाएंगे तो इसको थोड़ा-थोड़ा आप काम करते रहे हैं जो इस समय कर रहे हैं और ने-ने टेकनलोजी को भी माइंड म सर्ज करें देखिए क्या है कि आप मुझसे यह चीज़ सकते हैं कि जैसे यह देखें यह कहीं भी आपको पूरे गूगल पर पूरे वर्ड में इस चीज़ें नहीं मिलेगा क्योंकि जो इस्वरगाड की डियाइन होती है माइंड लेवल का वो उसी टाइप से उसको वो काम ने आपके प्रगठ होता है यह मानिए और सब में कुछ ना कुछ क्रेटिव देर कर भेजता है वो चाहें कोई भी इंसान हो कोई भी काम कर रहा हो ऐसा मत समझें कि हम इसको बना हमारा यह है तो आपका कुछ है यानि एक दूसरे की जो हेल्पिंग है उसी से जो है सारे संसार का जो चीजें हैं वो सारी चीजें चल रही है यानि सबकी क्रेटिविटी से ही पूरा संसार जिन्दा है किसी का एक नहीं कि अगर हम को डाइगराम ही बनाए तो उससे सारा काम होगा नहीं कि कोई डाइगराम यह उससे समझा दे रहा है कोई बना ले रहा है किसी का बन जा रहा है यह सब सारे काम जो है एक दूसरे की helping nature से होते हैं तो इस चीज को समझें और इसमें यह ना अपने आपको समझें किसी से कुछ मिल जा रहा है किसी को कुछ मिल जा सब को अपने अपने technology देखने चाहिए क्योंकि आपके पास भी एक brain है computer है और आपको क्या मिला है क्योंकि जब हम कहीं किसी problem में होते हैं तो दूसरे के help की जरूवत होती है उनसे वह help मिला उसका काम हो गया आगे निकल गए तो इसी सिद्धान पर हमको एक दूसरे का help करते हुए आगे बढ़ना है तो थैंको दोस्तों आज की वीडियो में मिलते हैं निक वीडियो थै कि यहां पर ऐसे होता है यह जिसे साकेट है तो इसका जो फ्रेम है यानि जो चोड़ाई है यहां से यहां तक की है और जब यहां से कफ जूड़ता है तो इसका जो है हमने यहां पर एक आउटलाइन बनाया है अब यह आउटलाइन देखकर आप इस्टे बाई समझ सकते है हैं इसके बाद हम इसके पीं की डेटेल बताते हैं कि इसमें कौन-कौन से पीन पे कौन से बोल्टेज इंठर हो रहा है और किस बीज में से क्या प्राब्लम क्रेट होगा तो था क्व 145 आर्ट देखते रे मिलते ने इस ओंड़ झाल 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 झाल